महोदय, नगर प्रारंभ से ही सभ्यता के प्रतीक रहे हैं। मानवीय विकास के साथ ही साथ कृषि अर्थव्यवस्था से औद्योगिक अर्थव्यवस्था में प्रवेश करने की लालसा के दुष्परिणाम स्वरूप नगरीय क्षेत्र समस्याओं के केंद्र बनते गए। एक तरफ जहां विश्व की जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि हुई, अर्थात जनसंख्या में विस्फोट हुआ, वहीं दूसरी ओर नगरीय क्षेत्र में जनसंख्या का तुलनात्मक और तेजी से केंद्रीयकरण अर्थात जनसंख्या का संकुचन भी जारी है। ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि उत्पादनों में वृद्धि, नगरीय क्षेत्र में मानवीय श्रम की अत्यधिक उपादेयता एवं तीव्र औद्योगिकरण से उत्पन्न रोजगार की संभावनाएं ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्र में जनसंख्या के स्थानांतरण का प्रमुख कारण है। नगरों की बढ़ती हुई जनसंख्या की अधिकता एवं नगरीय भू भूमि की न्यूनता के कारण जनसंख्या का दबाव नगरीय क्षेत्र में बढ़ता जाता है। औद्योगिकरण के फलस्वरूप बढ़ते तीव्र नगरीकरण के परिणाम स्वरूप आवासीय भूमि की न्यूनता हो जाती है। यही जनसंख्या अतिरिक्त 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 नगरों में गंदी बस्तियों के प्रादुर्भाव का कारण बनती हैं। नगर की रिक्त भूमि पर ग्रामीण अंचल से नगरीय क्षेत्र में स्थानांतरित निम्न आय वर्ग के व्यक्ति समूहों में आवासीय समस्या से ग्रसित हो आवासीय हो जाते हैं। ग्रसित ही आवासीय हो जाते हैं, जो धीरे धीरे गंदी बस्तियों में परिणत हो जाती हैं। गंदी बस्ती या गिरावट की दशा सत्यमेव पनपती है। अतः गिरावट के क्षेत्र में उसके संबंधित होने से इसका महत्व भूगोल वेत्ताओं के लिए महत्वपूर्ण है। उपप्रमाणित गृह विकास अर्थात स्लम आदि नामों से अभिहित क्षेत्र किसी नगरीय क्षेत्र के अभिन्न अभिन्न अंग हैं।
यह एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें क्षेत्र की स्थिति और उसके मकानों की भौतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं कार्यात्मक विशेषताएँ इतनी गिरी हुई और नष्ट भ्रष्ट या टूटी फूटी हो जाती हैं कि उनकी उत्पादकता, उपादेयता और वांछनीयता काफ़ी कम हो जाती है। वस्तुतः गंद वस्तुतः गंदी बस्ती नगरीय अधिवास अधिवास के गिरावट की एक दशा है, जिसमें मकान इतने अनुपयुक्त हो जाते हैं कि वे समुदाय के स्वास्थ्य और नैतिक मूल्यों के लिए धमकी या ख़तरा बन जाते हैं। सामान्यतः सामान्यतया गंदी बस्तियाँ अपने दो स्वरूपों में परिलक्षित होती हैं। प्रथम वर्ग के अनुसार गंदी बस्तियाँ उन सामाजिक समूहों के संदर्भ में समाजशास्त्रियों द्वारा अभिहित हैं जो नगर आवासी होते हैं एवं अनेक सामाजिक बुराइयों जैसे मद्यपान, सामाजिक जीवन की अनियमितता, वेश्यावृत्ति जैसी कुरीतियाँ सामान्य रूप से उनमें पाई जाती हैं।